अस्सलाम वालेकुम। पिछली वीडियो में हम लोगों ने सलाम नहीं किया था, हमने कहा था हेलो जी, पहले सलाम करो फिर हेलो जी कहो, समझो। तो हमने ये वीडियो फिर से एक छिचोरपन के साथ स्टार्ट किया। तो छिचोरपन ज़रूरी है, छिचोरपन नहीं करूँ तो वहाँ बोलते हैं भाई इतना सीरियस है क्यों वीडियो बनाते, तू पागल है, तू किसी से लड़के बैठता है। सीरियस नहीं होंगे, छिचोरपन करें। अब किसी को छिचोरपन से मसला है तो क्या करूँ भाई, क्या करूँ। पता है कितने बजे वीडियो बना रहा हूँ मैं? 6 बजे, 7 बज गए होंगे अब बनाते बनाते। मतलब अगर आप ये सोच रहे हैं कि मैं जल्दी उठ गया हूँ सो के, तो आप बहुत गलत सोच रहे हैं। तो अगर आपको सुबह सुबह चिड़ियाओं की आवाज़ें आ रही हैं तो हम माज़रत ख्वाह हैं, लेकिन अगर आपको अच्छी लग रही हैं तो लुत्फ़ उठाओ। और हम सुबह जल्दी नहीं उठे, हम सोए नहीं। <laughs> हम सोए नहीं, हम अभी थोड़ी देर बाद सोएंगे क्योंकि हमारी रात अभी हुई है। ये आप लोग के लिए सुबह है, मेरे लिए रात है। अंधेरा हो भाई, अंधेरा ज़्यादा हो गया, छिचोरपन फिर से हो गया। खैर, पिछली वीडियो अगर नहीं देखी तो जाओ जाके देखो, हर दफ़ा नहीं कहने की ज़रूरत, आप जाके देख लिया करो। फिर भी आप जाओ जाके देखो ताकि इस वीडियो के बारे में समझ में आ जाए। अगर आप पिछली वीडियो देख के आ गए, अगर आपने देखी हुई है तो पिछली वीडियो में मैंने ये कहा था कि अगर आपको मेरी वीडियो अच्छी लगे तो मुझे बताना कि मैं आपको और क्या सिखाऊं। तो मुझे काफ़ी लोगों ने बोला कि यार इसमें तो बहुत मज़ा आया, इन्फॉर्मेटिव थी, अब ये सिखाओ कि photography हैक कैसे करते हैं। तो photography हैक, मैं फोटोग्राफर नहीं हूँ, मैं क्या कहते हैं यार, निकालना चाहिए यार, साइंस इतनी जदीद, क्या कहते हैं उसको, बहुत आगे बढ़ चुकी है, तो उनको इस चीज़ का वर्ड निकालना चाहिए। मतलब कि मैं फ़ोटोग्राफ़र तो नहीं हूँ, लेकिन मैं एक फ़ोटोग्राफ़र से निचले दर्जे वाली चीज़ हूँ। वो उससे भी निचले दर्जा होता है जिनके पास कैमरा फ़ोन होता है, लेकिन उनको तस्वीरें बिल्कुल भी नहीं खींचनी आती, और वैसे प्रिटेंड करते हैं कि उनको तस्वीरें खींचनी आती है, लेकिन हम उनसे थोड़े से ऊपर की चीज़ हैं। तो हम लोग का ये है कि हम एंगल अच्छा रख के तस्वीर जो हम देख रहे हैं ना, जो इतना तेज़ क्यों बोल रहा हूँ, जो हम देख रहे हैं ना, मतलब जो व्यू हमने देखा है वही चीज़ हम कैमरे के अंदर ले आते हैं। लेकिन हमारे निचला दर्जा जो होता है वो जो चीज़ दिख रहे हैं ना उसको बेड़ा गर्क करके दिखाते हैं। तो मतलब फिर भी, और जो फोटोग्राफर होते हैं वो तो एक थ्योरीज यार, वो तो मतलब नेक्स्ट लेवल चीज़ होते हैं, हम फोटोग्राफर नहीं हैं। खैर, फोटोग्राफी किस तरह करनी है मैं आपको बताता हूँ। सबसे पहली बात तो ये है कि जो मैं अपना एक थ्योरी रखता हूँ ना, फोटोग्राफी की एक थ्योरी होती है, मतलब जो हम अपने लिए रखते हैं, थ्योरी नहीं कह सकते उसको, मतलब ये कह सकते हैं कि हमारा एक हैक है, मतलब हमारा एक स्टाइल है। तो मेरा जो स्टाइल है वो ये है कि मैं चीज़ों को ना ज़्यादा करीब से खींचना, जो बिल्कुल करीब होती है ना उस तरह खींचने से ये होता है कि ये पिक्चर देखो, एक स्टोरी, अगर आप पिक्चर को पढ़ सकते हो तो इसके अंदर एक स्टोरी टाइप फील आ रही है। और ये पिक्चर देखो, इसमें भी एक स्टोरी टाइप आ रही है। तो इससे ये होता है कि जब करीब आते हो ना तो चीज़ें आपको बहुत ज़्यादा मतलब उसकी डिटेलिंग नज़र आना शुरू हो जाती है। और उसके बाद जब आप लट डालते हो, ये पिक्चर के अंदर मैं एडिटिंग नहीं सिखा रहा, एडिटिंग लट क्या होता है, INSTAGRAM फिल्टर्स होते हैं ना, वो लट होते हैं। तो वो एडोबी, अगर सॉरी हम पाकिस्तान में रह रहे हैं, एडोब, अगर आप एडोब यूज़ कर रहे हो ना, एडोब लाइटरूम या एडोब फोटोशॉप, तो आपको पता होगा लट क्या होते हैं, नहीं पता तो गूगल कर लो। खैर, तो इस तरह आपकी पिक्चर्स आप करीब से लो। अब मैं आपको समझाता हूँ कि क्या कहना चाह रहा हूँ मैं आपको। मतलब देखो, फ़ोन से खींच के बताता हूँ। तो कैमरा कैमरा ही खोलूँगा ना, और क्या खोलूँगा। अब मेरे पास इतना कुछ है नहीं यहाँ पे खींचने के लिए, तो ये एक लेंस कैप है। अब लेंस कैप को हमने किस तरह खूबसूरत दिखाना है ये भाई आपको बताएगा। ये देखो मैनुअल चले जाना, मैं अभी ऑटो पे जा रहा हूँ, कोशिश करना मैनुअल सेटिंग सीख लो, ISO क्या किस तरह रखना है, अपर्चर्स क्या रखना है। तो अगर आपने मैनुअल सीख लिया तो आपके गेम्स ये हो जाएंगे। तो it's all about the games, अगर आपको आते हैं तो ठीक है, नहीं आते तो ऑटो पे भी चलेगा। खैर ये देखो करीब से खींचने से क्या होगा, लेंस कैप को मैं बिल्कुल फोकस करूँ, यार ये मैनुअल खींचना था ना मुझे, लेकिन चलो कोई नहीं। ये देखा आपने पिक्चर, इस पिक्चर के अंदर लेंस कैप को मैंने अब देख रहे हो जो AC का रिमोट रखा हुआ है पीछे से ब्लर हो रहा है, लेकिन असल जो ऑब्जेक्ट हमारा है वो है नाइकन का लेंस कैप। तो लेंस कैप के ऊपर नाइकन की जो डिटेलिंग आ रही है, अगर मैं इसके ऊपर लट्स डालूंगा तो उसकी क्लैरिटी थोड़ी सी बढ़ जाती है। तो जब इसकी लट डालूंगा तो उसके ऊपर कितनी खूबसूरती लगेगी, तो ये चीज़ मैं आपको बताना चाह रहा हूँ। लेकिन अगर मैं इसी पिक्चर को किसी और एंगल से खींचूँ तो उसका बेड़ा गर्क मैं आपको करके दिखाता हूँ, देखिएगा। अब ये देखिए इस पिक्चर को अगर मैं यहाँ से खींचता, मतलब पिक्चर का बेड़ा गर्क हो गया ना, और ऊपर से ऑटो, तो लाइट कितनी ज़्यादा पड़ रही है। मैनुअल रखोगे तो लाइट बार बार ऐसे फ्लक्चुएट नहीं होगी। तो ये चीज़ आपको मैं सिखाना चाह रहा हूँ कि करीब से खींचोगे तो बहुत ज़्यादा अच्छी चीज़ है। अब बात करते हैं एक और जो मेरा हैक है वो ये है कि top down hack. Top down hack क्या होता है, पिक्चर को बिल्कुल ऊपर से खींचना। ये चीज़ रखी है, ऑब्जेक्ट रखा है, बिल्कुल ऊपर से खींच लो। लेकिन अगर आपके पास टॉप डाउन ट्राइपॉड स्टैंड है जिसके अंदर टॉप डाउन का फीचर है कि वो नीचे हो जाता है तो खींचो, और अगर वो चीज़ नहीं है और अगर आपके हाथ के अंदर हैंड हेल्ड आप इस तरह कर सकते हो कि वो मतलब उसके अंदर ये है कि पिक्चर देखो और ये वाली पिक्चर देखो, ये होती है टॉप डाउन पिक्चर। इसके अंदर ये होता है कि जो ऑब्जेक्ट का सेंटर पॉइंट होता है और कैमरे के लेंस का जो सेंटर पॉइंट होता है वो मैच करना चाहिए। वो उन दोनों का जो ऑब्जेक्ट, मतलब अगर ऑब्जेक्ट का सेंटर पॉइंट और लेंस का सेंटर पॉइंट मैच कर जाएगा ना, तो बिल्कुल जो और जो ऑब्जेक्ट्स होंगे ना वो बिल्कुल एक मतलब एक तरीके से ना उनको कह सकते हैं कि अलाइन हो जाएंगे, तो वो उस कैमरे के अंदर अच्छे लगेंगे। आंखों से जो दिख रहा है वही कैमरे के अंदर दिखेगा। उसके बाद आप उसको एडिट करो तो वो और खूबसूरत लगेगा। तो ये होता है टॉप डाउन। अगर आप हैंड हेल्ड कर सकते हो इस तरह, या आपके पास ट्राइपॉड है तो बहुत अच्छी बात है, नहीं है तो जो मैंने बताया करीब से खींच लो। करीब से भी नहीं खींच सकते, ये भी अच्छा नहीं लग रहा। अब सीनरी पे जाना है भाई, बड़ी चीज़ें भी तो खींचनी है, पागल हो गए हो क्या, क्या मतलब अब सीनरी की किस तरह खींचें करीब से, तो भाई मैं बता रहा हूँ। तो अब उसकी बात भी मैं बताता हूँ आपको कि वो किस तरह करना है, वो किस तरह करना है वो मैं आपको बताऊंगा कि अगर सीनरी आ रही है तो सीनरी के अंदर कोशिश करो हर डिफरेंट, मतलब कि जो चीज़ नज़र आ रही है ना वो कैमरे के अंदर आनी चाहिए। वो किस तरह आएगी, एंगल्स चेंज करो, डिफरेंट एंगल से लो। अगर बिल्कुल बीच से ले रहे हो, बिल्कुल बिल्कुल सेंटर पॉइंट जो आपका बिल्कुल इस तरह बीच से लोगे तो ग्रिड्स ऑन कर लो। ग्रिड से ये होगा कि पिक्चर यूँ रोटेट करने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी, बिल्कुल बीच में रहेगी। उसके अलावा नीचे से लेके देखो, ऊपर से लेके देखो, हर एंगल चेंज करके देखो। सबसे अच्छा एंगल जो और भी फोटोग्राफर्स कहते हैं, उसके अलावा हमारे यूट्यूब फेलो हैं, हमारे से बड़े हैं काफ़ी, बहुत उनके गेम्स ही मतलब सीन्स कुछ ऐसे वाले हैं वो। खैर, तो उनकी वीडियो देखी थी तो मुझे पता चला था कि हाँ भाई ये चीज़ तो मैंने कभी नोट ही नहीं की। उस पिक्चर के अंदर ये होता है कि वो जो कैट आई होती है ना, कैट आई का मतलब होता है कि बिल्ली की जो आंख होती है ना, उधर से अगर आप पिक्चर खींचोगे ना, क्या ही कहने हैं मियाँ, क्या ही कहने हैं, सीनरी अच्छी लगेगी। तो ये और मतलब दूसरे फोटोग्राफर्स की एक थ्योरी है, तो अप्लाई करते करते यहाँ तक आई है। मैंने अप्लाई नहीं किया अब तक, करूँगा कभी, लेकिन जो मेरा स्टाइल है, जो मेरी थ्योरी है वो मैं यूज़ करता रहता हूँ। क्योंकि अभी क्वारंटीन में घर में पिक्चर्स खींचनी है तो ये पिक्चर्स खींचने का बहुत अच्छा चांस है कि भाई करीब से खींच, चीज़ों को करीब से जानने की कोशिश कर लो, रिमोट क्या कह रहा है, करीब से जाओगे इसको एडिट करोगे तो पता चलेगा रिमोट क्या कह रहा है। खैर, पिक्चर्स को समझना सीखो तो मज़ा ही अलग है। तो इस तरह एंगल्स चेंज करो, पिक्चर अच्छी आएंगी। और कोशिश करो कि एडिटिंग के ऊपर ज़्यादा ध्यान दो, मतलब कि एडिटिंग अच्छी करो, अपनी लट्स बनाना कोशिश करो कि लट्स बनाने की कोशिश करो, मतलब फ़िल्टर्स बनाओ और हाईलाइट्स के साथ खेलना सीखो और मैनुअल फोटोग्राफी पे आ जाओ। It's all about the games. Games अच्छे हैं ना तो फ़ोन हो या कैमरा हो, आपके मतलब आप कुछ भी कर जाओगे, किसी भी चीज़ को आप अच्छा दिखा सकते हो, लेकिन गेम्स होने चाहिए आपके। और बस इतनी ही है फ़ोटोग्राफी जो हमें आती है। जो मेरा INSTAGRAM हैंडल है वो ये है, आप जाके देख सकते हैं। अल्हम्दुलिल्लाह बहुत जल्दी ग्रो कर रहा हूँ, एक हफ़्ते में 1.5K followers मुझे मिले हैं, पता नहीं कैसे, लेकिन शायद फ़ोटोग्राफी, शायद यूट्यूब, पता नहीं, लेकिन मिले हैं। तो आप भी जाके फॉलो कर लो, वहाँ पे मैं फ़ोटोग्राफी करता रहता हूँ और स्टोरी पे भी हैक्स वगैरह बताता रहता हूँ। तो बस यही कहना था, सब्सक्राइब कर दो, लाइक कर दो, 2 मिनट लगते हैं, मेरा फ़ायदा हो जाएगा। तब तक के लिए पीस।